सच कहते हैं बहुत व्यस्त हुमें पर सच कहूं इसी हाल में मस्त हुमें बिजी रहना अपने कारियों में ये तो बहुत ही अच्छी बात होती है लेकिन दोस्तों जिंदगी और रिष्टे बहुत ही अनमोल होते हैं इसे समहाल कर रखने की अतियावशक्ता होती है और इसे सम समय देना होता है और समय हमें खुद से निकालना पड़ता है अपने व्यस्त जीवन में से सो फ्रेंड्स अभी साम के 6 बज रहे हैं इनके भईया आचुके हैं जस्पूर से और हमारे लिए खाने का लेकर आए हैं खाने में हैं बर्गर और रबडी जले भी सो आईए मिलकर खाते हैं आपका मन भी हमेशा खाने का करता होगा तो आपको कुछ ऐसी चीज़े जरूर खाने चाहिए जिससे की आप खाने को अच्छी तरह से इंजॉय कर सकें सो बर्गर खाते खाते इनके भाईया जस्पूर के बारे में कुछ कुछ बता रहे थे और वहाँ से कुछ समाल लेकर आए हैं सो मैं आपको दिखाती हूँ सो यहाँ पर इनके भाईया ब्लैंकेट लेकर आए हैं जो बहुत ही हैवी लग रहा है और मैं हमेशा कुछ लाते हैं तो मैं प्रैस टेक जरूर देखती हूँ और इनसे पूछती हूँ तो मैं जोट बोल देते हैं कितने का लाया हूँ इसलिए मैं प्रैस टेक जरूर देखती हूँ बहुत ही सुन्दर ब्लैंकेट है ये आपको दीख रहा होगा लेकिन बहुत हैवी है ये सो यहाँ पर प्यारे प्यारे और कंबल्स है जो मेरी दो ननन्दों के लिए हैं मेरी दो ननन्द हैं दो छोटी वाली के लिए और दो बड़ी वाली के लिए बहुत ही सॉप्ट है बहुत ही सुन्दर है बहुत ही प्यारा कलर है I think blue बहुत लोग का फेवरेट कलर होता है बहुत ही सुंदर है, बहुत ही सॉप्ट है भैसे चूकर देख रही थी, सोकर देख रही थी, बहुत ही प्यारा लग रहा था सारे ब्लैंकेट बहुत ही प्यारे प्यारे कलर में है और यहाँ पर एक पर्फ्यूम है, बहुत ही सुंदर इसका फ्रेग्रेंस था मैं लगा कर भी देख रही थी और यहाँ पर कुछ कपड़े है यह वाला बैग है, जो समान के साथ फ्री में मिला है लब गिफ्ट मिला है, और पर्फ्यूम भी गिफ्ट में मिला था और यह है टावेल, मारे छोटे देवर के लिए बहुत ही प्यारा कलर है और यह वाला स्वेटर, मेरे छोटे देवर के लिए है और यहाँ पर भी मैं प्राइस टेक देख रही थी कितने का है बुलकर और यह वाला स्विटर अपने लिए लेकर आए हैं बहुत ही प्यारा कलर है वाइट के साथ ब्लू में सेड़ेड है अलफा बेट्स लिखा हुआ है इसमें भी प्राइस टेक देख रही हूँ और यहाँ पर यह दो सेड़ सॉक्स लेकर आए हैं विंटर के लिए और यहाँ पर मैं बील देख रही थी कितने का है बुलकर हमेशा जूट बोलते हैं तो मैं चेक कर रही थी गुड मॉर्णिंग फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब और यह दूसरे दिन का सुबा है सुबा के 9 बज रहे हैं और मैं यहाँ पर नास्ते की तयारी कर रही हूँ मेरे देवर लोग नहा रहे हैं उनके जाने का समय हो चुका है तो नास्ते में आज बनेगा पूड़ी और अलू की सबजी तो यह और हम दोनों मिलकर नास्ते का तयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर नास्ते की तयारी करते करते यह बता रहे थे कि जस्पूर का बहुती अच्छा टूर है तो मैं इनको बोल रहे थी तो मेरे को भी लेकर जाना तो काम की वज़े से नहीं लेकर जा रहे थे कभी वेकेशन में जाएंगे तो लेकर जाओंगा बोल रहे थे तो यहाँ पर मशाले के लिए प्याच काट रहे हैं हमारा आटा गूत रही हूँ और इनका चाय भी रेड़ी हो चुका है तो इनको चाय दे देती हूँ और यह लशुन छिल रहे हैं और यहाँ पर लशुन छिल रहे थे तो लशुन को चाय के अंदर डाल दी है इसलिए हस रहे हैं बात में ही भूल गये थे लशुन को कहां डालना है बूलके जस्पूर्टूर्ट के एंज्जॉयमेंट से भी बाहर ने निकले हैं लशुन को कहां कहां डाल दे रहे थे प्रेंड्स है यहां पर मेरी पूड़ी तयार हो रही है किसकी किसकी पूड़ी फूलती है बताईएगा मेरी तो आज फूल गई बाई चांस सो फ्रेंड्स हमारा नास्ता तैयार हो चुका है आईए सब मिलकर खाते हैं और यहाँ पर खाते खाते इंजॉय कर रहे हैं सब कोई बता आ रहे थे जस्पूर के बारे में और खाना वाना हो गया तो मैं यहाँ सफाई के लिए त्यारी कर रही हूँ आज सारे कारपेट भी दो देती हूँ सारे चादर सब भी दो दूँगी आज कि ओता रहे जडराे में सब कर दो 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 करें पु़र्ण में रहे पिरणा कलपिके जप के लिएमारे माशिका क выглядच बारे में झाल झाल तो यहां पर चादर के साथ मैं गद्दे का कवर को भी धो देती हूं, थोड़ाशा दाग लग गया था तो और यहां पर इनके भाईया का गंद गंद कपड़ा जो जसपूर से लेकर आया थे, उनको भी धो देती हूं कुछ पहने थे कुछ नहीं पहने थे तो जो गंदा था उसको धो देती हूँ सुई इतने सारे कपड़े हो गए हैं धोने के लिए सारे कपड़ों को मसीन में डाल देती हूँ दोने के लिए धूल जाएंगे संडे का दिन तो पूरे काम में ही निकल जाता है सो यहां पर चादर और कवर निकाल दी हूँ तो बोली कि गद्दे को भी छट में थोड़ा सा सुखा दो जितने भी नमी रहते हैं वो भी सुख जाएंगे तो उसको छटू पर लेके जा रहे हैं थोड़ा धूप में सुखा देंगे बहुत ही हैवी है यह गद्दा हाथ से बना हुआ है इसलिए बहुत ही ज़्यादा हैवी है और यहाँ पर मैं नास्ते का बरतन को धो देती हूँ फिजाड़ू पोछा कर दूँगी कपड़े भी धोने बाकी है क्योंकि मसीन में डाली हूँ बहुत है और यहाँ पर मेरे कपड़े दूल चुके हैं तो इन्हें मसीन से निकाल कर साप पानी से धो देती हूँ और यहाँ पर मैं कार्पेट को भी धो देती हूँ बहुत ही गंदा हो चुका था सारे बाल जढ़ जढ़ के इसी में फस जाते थे बाल भी निकल गए साप करते हुए और यहाँ पर मैं जढ़ू भी कर दे रही हूँ जढ़ू के बाद पोच्छा कर दूंगी तो सारे काम खतम हो जाएंगे तो सब्सक्राइब जढ़ था जाएंगे तो फ्रेंड्स यहां पर मैं नहा चुकी हूँ और नहाने के बाद मैं चादर बिछा देती हूँ नई वाली सभी बिस्तरों पर उसके बाद खाना खा लेंगे मेरे कपड़े दूल रहे थे तो मैं खाना भी बना रही थी बीच में तो मेरा खाना बन चुका है तो चादर बिचाने के बाद हम लोग खाना खा लेंगे दो मेरा खाना खाद खाना खाना जुका है पर मैं खाना निकाल रही हूं मेरे देवार लोग भी आ गए है लंच टाइम के लिए तो सब एक साथ खाते हैं तो फ्रेंड्स सामके छै बच चुके हैं और हम लोग यहाँ पर चाय पिएंगे तो मैं चाय निकाल दे रही हूं मेरे लिए और इनके लिए क्योंकि सोनु चाय नहीं पीता है चाय के साथ कुछ स्नेक्स ले लेते हैं बिस्किट वगेरा तो यहाँ पर हम लोग चाय और बिस्किट खा रहे हैं और साम हो गया है और वीडियो काफी लंबा हो चुका है तो वीडियो को मैं यहीं पर एंट करती हूँ वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें बाई